दोस्तों, आज हम आपको दिखाते हैं, ये हमारी नर्सरी है। देखिए, अशोक के प्लांट हैं। अब हम नर्सरी के अंदर घूम रहे तो हम, हमने देखा कि हमारी नर्सरी के अंदर मधुमक्खी का छत्ता लगा हुआ है, जो बिल्कुल बारीक वाली आती है, सबसे छोटी वाली मक्खी, जिसके हम क्या बोलते हैं, बहुत बहुत ही बारीक मक्खी होती है इसकी। ये देखिए, मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए, ये देखिए, हल्की हल्की नज़र आ रही है। ये देखिए, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए जी, देखिए कितनी अजीब लग रही है। डंगारा तो बहुत मोटा होता है, उसके पास तो हम जा भी ना सकते, लेकिन ये भी शांत बैठी हैं, ये भी परे, लेकिन ये भी बहुत परे, बहुत अच्छे तरीके से काटती हैं ये। देखिए जी, ये है मधुमक्खी का देसी वाली बिल्कुल मधुमक्खी जो होती है। अरे आनंद, इसे क्या बोला है? इसे मुहाल, इसको बोलते हैं मुहाल। बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर वो उनके दांत निकलने में कोई परेशानी आ रही हो, जो दांत निकला तो इसका शहद बच्चों के मसूड़ों से लगाते हैं ताकि बच्चे के मसूड़े अच्छे से मजबूत हो जाएं और दांत निकले तो बच्चे को कोई परेशानी ना हो। तो आज हमने आपको दिखाया, जो भी हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और भी कोई हेल्प चाहिए नर्सरी से संबंधित या किसी तरह की कोई भी जानकारी चाहिए तो हमसे बताएं, हमसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और कोई हमारा लायक सेवा हो, काम हो, पेड़ पौधे लगवाने का या सेट कराने का या दवाई का, जो पौधे अच्छे ना चल रहे हों तो हमसे संपर्क करें। नमस्कार जी, धन्यवाद।